गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Mohammad REHAN, faculty of commerce, Gossnab college Ranchi. Student, आज मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बताऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। और ये सब्जेक्ट जिसका मैं बना रहा हूँ objective question, business organisation and management, जो बी कॉम सेमेस्टर वन में चला पढ़ाया जाता है मेजर क्लासेस वन में, है ना। और बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट, इसका एक टॉपिक है Sole Proprietorship, उसी का मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। आप सभी स्टूडेंट को सबसे पहले मैं नया साल का मुबारकबाद देता हूँ। आप लोग इस साल ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की कीजिए और कामयाबी प्राप्त कीजिए, बढ़िया से पढ़िए भी, लिखना स्टार्ट करें। मैं अभी सबसे पहले तो बोर्ड में लिखूंगा हैप्पी न्यू ईयर, लिखना जरूरी है भाई। हम्म, हैप्पी न्यू ईयर 2023, 2023। आप सभी विद्यार्थियों को हैप्पी न्यू ईयर लिख रहा हूं। और डेट, डेट आज का लिखिए, डेट है आज का जीरो एक, जीरो एक दो हजार तेईस। सब्जेक्ट लिखिए business organisation, business organisation and management, ठीक है। और टॉपिक लिखिए जिसका मैं वीडियो बना रहा हूं, वो है आपका Sole Proprietor, है ना, Sole Proprietorship, Sole Proprietor, proprietorship, P R O P R I E T T O R S H I P, Sole Proprietorship, Sole Proprietorship का मैं वीडियो बना रहा हूँ। मैं अपना मोबाइल नंबर लिख दे रहा हूँ, है ना, मोबाइल नंबर, व्हाट्सएप नंबर लिख दे रहा हूँ।
WhatsApp number seven three two one nine six one two eight nine, ठीक है। आप सभी स्टूडेंट बढ़िया से स्टडी कीजिए। हम्म, तो सबसे पहला जो मैं क्वेश्चन लिखने जा रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिए। ये एमसीक्यू बताता हूँ। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछने का तीन तरीका है। एक तो आपको बोल देगा कि सिलेक्ट कीजिए राइट आंसर को, ऑप्शन दे देगा, वो कौन सा मेथड है। दूसरा मेथड है true fill in the blanks, और थर्ड में फिल ट्रू और फॉल्स बताना है। तो अभी मैं आपको जो क्वेश्चन बता रहा हूँ सिलेक्ट the right answer है ना, ठीक है। तो सबसे पहला है क्वेश्चन, है ना, पहला क्वेश्चन है वन नंबर, what is, आप लोग लिखना स्टार्ट कीजिए, what is a sole proprietorship, ये क्वेश्चन हुआ। What is a sole proprietorship, what is a sole proprietorship, ये क्वेश्चन हुआ। What is a sole proprietorship, what is a sole proprietor, P R P R I E T O R S H I B, what is sole proprietorship, ये क्वेश्चन हो गया है ना। एकाकी व्यापार क्या है, अब इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव सुनिए, चार ऑप्शन सुनिए। पहला ऑब्जेक्ट ये है कि ए नंबर, इसके चार ऑप्शन है, उसमें से आपको सिलेक्ट करना है राइट ऑप्शन को। तो पहला ए ऑप्शन में है, ए ऑप्शन लिखिए कॉपी में, A option business owned, O W N E D, owned by president. B option लिखिए business owned by several companies. C option में लिखिए business owned by one person, और डी ऑप्शन में लिखिए business owned by a company. तो आपको तो इसका जो सही आंसर होगा, सही चार ऑप्शन बताया गया। पहला ऑप्शन क्या बताया गया था, बिजनेस ओन्ड बाय, है ना, पहला ऑप्शन क्या बताया, बिजनेस ओन्ड बाय प्रेसिडेंट, दूसरा business owned by several companies, तीसरा business owned by one person, और D option business owned by a company. इसका राइट आंसर होगा business owned by one person, business owned by one person. मैं इसका आंसर भी लिख देता हूँ, है ना, इसका आंसर होगा, है ना, business owned, O W N E D, owned by one person, one person, ठीक है। चलो इसको लिख लिया, business owned by one person. अब सेकंड क्वेश्चन आओ, ठीक है, है ना, Second question, second question लिखिए, question number two, question number two लिखिए। Which of the following, question है, which of the following, which of the following is owned, O W N E T, owned by a single, single person. इसका चार ऑप्शन है, ठीक है, चार ऑप्शन आपको बताता हूँ मैं। चार ऑप्शन में ए ऑप्शन में है, ए ऑप्शन में प्राइवेट कंपनी, बी ऑप्शन में पब्लिक कंपनी, सी ऑप्शन में joint Hindu family, D option में Sole Proprietorship. इसका जो आंसर होगा, जैसे चार ऑप्शन था, प्राइवेट कंपनी, ए ऑप्शन में प्राइवेट कंपनी, बी ऑप्शन में पब्लिक कंपनी, सी ऑप्शन में ज्वाइंट हिंदू फैमिली और डी ऑप्शन में Sole Proprietorship. इसका राइट आंसर होगा option number D, Sole Proprietorship. चलिए सी आइए, ठीक है, Sole Proprietorship hmm business can be started by, है ना। अभी क्वेश्चन है, Sole Proprietorship business, Sole Proprietorship business can be started by. अब चार ऑप्शन सुनिए, इसका चार ऑप्शन सुनिए। ए ऑप्शन में है at least seven persons, B option में एट, बी ऑप्शन में है एनी वन पर्सन, और सी ऑप्शन में एटलीस्ट टू पर्सन्स, और डी ऑप्शन में एटलीस्ट थ्री पर्सन। इसका आंसर होगा एनी वन पर्सन, यानी option number B is the right answer. Sole Proprietorship business एक व्यक्ति के द्वारा, वन पर्सन के द्वारा स्टार्ट किया जाता है। इसमें सेवन परसेंट का रिक्वायरमेंट नहीं है, टू परसेंट का रिक्वायरमेंट नहीं है, थ्री परसेंट का रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए इसका आंसर होगा एनी वन पर्सन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर लिखिए, है ना। A sole proprietor has a, question number four लिखिए, question number four, question number four लिखिए आप, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, a sole, a, a sole proprietor Sole proprietor has a limit in which, in which of the following ability. देखिए क्वेश्चन सुनिए, Sole proprietor has a limit in which of the following ability. अब चार ठो ऑप्शन सुनिए, इसका चार ऑप्शन है। पहला ए ऑप्शन में, ए ऑप्शन में मैनेजरियल, बी ऑप्शन में ऑनर, सी ऑप्शन में वर्कर और डी ऑप्शन में नन ऑफ these. तो इसमें सही आंसर होगा managerial. A sole proprietor has a limit in which of the following ability. चार ऑप्शन में ए में मैनेजरियल, बी में ऑनर, सी में वर्कर, डी में नन ऑफ these. तो इसका आंसर होगा मैनेजरियल। एक सोल प्रोप्राइटर का जो लिमिट है मैनेजरियल एबिलिटी है ना, मैनेजरियल एबिलिटी जो है उसका लिमिट होता है, है ना, ठीक है। तो इसका आंसर होगा मैनेजरियल। नेक्स्ट फाइव नंबर में आइए, ठीक है। सोल प्रोप्राइटर लिखता हूं मैं, sole proprietor is most suitable, suitable for, ठीक है। अब किस तरह के जो सोल प्रोप्राइटर बिजनेस जो होता है वो किस तरह के व्यापार के लिए ज्यादा सूटेबल होता है? तो ए ऑप्शन में सुनना मीडियम स्केल कंसर्न्स है, बी में लार्ज स्केल कंसर्न्स है, सी में स्मॉल स्केल कंसर्न्स है, डी में नन ऑफ the above, है ना। तो जो सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस किसके लिए सूटेबल है? क्या ए ऑप्शन सही है या बी ऑप्शन सही है या सी ऑप्शन या डी ऑप्शन? ए ऑप्शन में मीडियम स्केल कंसर्न, बी में लार्ज स्केल कंसर्न, सी में स्मॉल स्केल कंसर्न, डी में नन ऑफ the above. इसका राइट आंसर होगा स्मॉल स्केल कंसर्न। क्या आंसर होगा? स्मॉल स्केल कंसर्न, छोटे व्यापार, छोटे व्यापार के लिए, छोटे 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 व्यापार के लिए, है ना, सोल प्रोप्राइटरशिप सूटेबल है, है ना। बड़े व्यापार के लिए या मीडियम के लिए बिल्कुल सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस जो है वो सूटेबल नहीं है। समझ में आ गया बात? पांच ठो, चलो पांच के बाद नेक्स्ट लिखो, है ना, छह नंबर। जितना थ्योरी पढ़ोगे उतना सही जवाब दोगे, है ना। देखो, the life of sole proprietorship business is, है ना, क्वेश्चन है कि the life of a sole proprietorship business is A option. अब सुनिए ऑप्शन सुनिए, इसको ऑप्शन लिखिए कॉपी में। ए में लिखिए stable, S T A B L E stable. B में लिखिए वेरी शॉर्ट लाइफ, सी में लिखिए अनस्टेबल, डी में लिखिए लॉन्ग लाइफ। इसका आंसर होगा unstable. The life of sole proprietorship business is unstable. इसका आंसर होगा अनस्टेबल। चार ऑप्शन क्या था? ए में स्टेबल था, बी में वेरी शॉर्ट लाइफ था, सी में अनस्टेबल था, डी में लॉन्ग लाइफ था। इसका आंसर होगा अनस्टेबल। ठीक होगा, अनस्टेबल का spelling U N S T A B L E, unstable. अब नेक्स्ट लिखिए सेवन नंबर क्वेश्चन। ठीक है, सेवन नंबर जल्दी से लिखिए आप। सेवन नंबर, सेवन नंबर लिखिए। In which, in which form, in which form of business, है ना, in which form of business, in which form of business there is no need to share profits. देखिए, in which form of business there is no need of share of profits. अब सुनिए ऑप्शन सुन लीजिए इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन सुनिए आप लोग। पहला ए ऑप्शन में कंपनी, बी ऑप्शन में Sole Proprietorship, सी ऑप्शन में पार्टनरशिप, डी ऑप्शन में ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस। इसका राइट आंसर होगा Sole Proprietorship बिजनेस। इन चार ऑप्शन में सबसे सही आंसर क्या होगा? Sole Proprietorship बिजनेस, है ना। Sole Proprietorship बिजनेस जो होता है वो एक पर्सन के द्वारा किया जाता है और जो पर्सन बिजनेस को स्टार्ट करता है उसी का कैपिटल इंट्रोड्यूस होता है। जो पर्सन बिजनेस को स्टार्ट करता है वही उस बिजनेस का जितना भी मैनेजरियल का मैनेजरियल फंक्शन होता है वो स्वयं करता है, है ना। और बिजनेस से जो प्रॉफिट होता है उस प्रॉफिट का पूरा हकदार वही होता है, उसका बंटवारा नहीं होता, उस प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है। और अगर लॉस होता है तो लॉस को पूरा वही भरता है, है ना। ये इस तरह के व्यापार को Sole Proprietorship बिजनेस कहते हैं। तो इसमें लिखा in which form business there is no need to share profit, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Sole Proprietorship ऑप्शन के साथ। अब आइए आप लोग एट नंबर में, ठीक है, एट नंबर लिखो जल्दी से। ठीक है, एट नंबर लिखो, एट नंबर लिखो। A sole proprietorship, a sole proprietorship ना concern, concern is free from regulation, by, question है sole proprietorship concern is free from regulation by, question हो गया तुम्हारा। अब इसका चार ऑप्शन सुनो। पहला ए ऑप्शन में है Indian contract act, A option में क्या है? Indian contract act. B option में है गवर्नमेंट, सी ऑप्शन में प्राइवेट इंडियन और डी में है इंडियन लॉ। तो इसका आंसर होगा गवर्नमेंट। क्या होगा? गवर्नमेंट। यानी Sole Proprietorship बिजनेस जो स्टार्ट किया जाता है उसको स्टार्ट करने के लिए कोई कानूनी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं होती है, यानी Sole Proprietorship बिजनेस का रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य नहीं है, ठीक है ना। इसको स्टार्ट करने में किसी भी तरह का कानूनी प्रक्रिया जो लीगल प्रोसेस होता है वो नहीं होता है, है ना। कोई भी व्यक्ति छोटा पूंजी लगाकर छोटा व्यापार कर सकता है, है ना। और वो जो स्टार्ट करता है वही व्यापार का मालिक होता है। व्यापार में उसका, उसके सारे संपत्तियों का वो मालिक होता है, रिस्क भी वही कवर करता है, एवरीथिंग, माने सब कुछ सर्वे सर्वा है वो। तो इसका जो क्वेश्चन था कि ये sole proprietorship concern is free from regulation by, अब यहाँ ए ऑप्शन में इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट था, बी में गवर्नमेंट था, सी में प्राइवेट इंडियन था, डी में इंडियन लॉ था। इसका आंसर होगा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट है ना, याद रखिए गवर्नमेंट, ठीक है। इसमें क्या होगा? गवर्नमेंट। अब नाइन नंबर आइए, हम्म, नाइन नंबर लिखिए, नाइन नंबर लिखिए, क्वेश्चन नंबर नाइन आपको सुन सुन के लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है the reason, the reason for the end of the sole proprietorship can be. Hmm. The reason of the end of the sole proprietorship business can be, क्या हो सकता है? Sole Proprietorship बिजनेस का जो लाइफ होता है वो अनस्टेबल होता है, वो कभी भी समाप्त हो सकता है। क्योंकि जो बिजनेस स्टार्ट किया अगर उसके साथ कोई दुर्घटना हो जाता है तो बिजनेस स्टॉप हो जाएगा, है ना। तो ऑप्शन सुनिएगा आप, इस क्वेश्चन नंबर नाइन का ऑप्शन सुनिएगा। एक ऑप्शन में है इंसॉल्वेंसी, एक ऑप्शन में क्या है? इंसॉल्विन, इंसॉल्वेंसी ए ऑप्शन में। बी ऑप्शन में है इनसेंटी, है ना। पहला ए ऑप्शन में क्या लिखवाए थे? इंसॉल्वेंसी, है ना, इंसॉल्वेंसी हो गया। बी ऑप्शन में लिखिए इनसेंटी, सी ऑप्शन में है डेथ और डी ऑप्शन में है All the above, all the above. तो इसका जो आंसर होगा, एक Sole Proprietorship बिजनेस का अंत हो सकता है इंसॉल्वेंसी होने के कारण भी, है ना, और इंसल्टी होने के कारण भी, डेथ होने के कारण। इसका आंसर डी होगा, इसमें सभी लागू हो रहा है, इसका आंसर होगा डी, है ना। चलिए, अगर सोल प्रोप्राइटर डेथ कर गया तो भी व्यापार को बंद करना होगा, है ना, इंसल्टी हो जाए या इंसॉल्वेंसी हो, in all cases sole proprietorship business end हो जाता है, सीधा बात है ना। ये अलग बात है कि उसके परिवार के कोई दूसरे लोग चला ले, लेकिन ऐसा अक्सर देखा गया है व्यापार बंद हो जाता है। डी, चलिए ऑप्शन के अनुसार डी आइए। दस नंबर आइए, दस number, sole proprietorship, sole proprietorship business owner, owner O W N E R, owner has, question है sole proprietorship business owner has, question में अब इसका ऑप्शन सुनना, ए में है रिस्ट्रिक्टेड लायबिलिटी, बी में नो लायबिलिटी, सी में अनलिमिटेड लायबिलिटी और डी में limited liability. Sole proprietorship business का जो लायबिलिटी होता है वो अनलिमिटेड होता है, इसका आंसर होगा अनलिमिटेड लायबिलिटी। इसका आंसर क्या, इसका आंसर हो जाएगा अनलिमिटेड, लिमिटेड लायबिलिटी, चलो अनलिमिटेड लायबिलिटी इसका आंसर हो जाएगा। अब आओ ग्यारह नंबर, है ना, और नेक्स्ट है आपको बताएँगे, हम्म, इलेवन नंबर, इलेवन नंबर में लिखो, इलेवन नंबर में लिखना है the future of sole proprietorship in India. Question हो गया। चार ठो ऑप्शन है, चार ठो ऑप्शन यही है, ए में डार्क, बी में ब्राइट, सी में, सी में नो फ्यूचर और डी में नन ऑफ दिस। तो इसका आंसर हो जाएगा ब्राइट फ्यूचर। इसका आंसर होगा, आंसर इस क्वेश्चन का आंसर होगा ब्राइट, ठीक है। और आगे लिखना स्टार्ट करो तुम लोग, ठीक है। यहाँ तक तो क्लियर तुम लोग कर दिए। हम्म, चलिए देखो एक चीज समझो, जितना, जितना थ्योरी पढ़ेगा है ना उतना अच्छा होगा।
जैसे क्वेश्चन है कि अब इलेवन नंबर आओ, इसको लिख लो जल्दी से। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आओ, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में लिखो। हम्म, लिखो, is there, is there any need for a sale for a sole proprietor, P R O P R I E T O R S H I P, proprietorship to publish, publish the account. Question यही है, is there any need for a sole proprietorship publish the account. अब इसका क्वेश्चन है, क्वेश्चन है, इसका चार ऑप्शन में है। इसका ए ऑप्शन में है यस नेसेसरी, बी ऑप्शन में depends on the business, C option में डिपेंड्स ऑन the honour, और डी ऑप्शन में not at all. तो इसका आंसर होगा not at all. क्या आंसर होगा? Not at all. कोई जरूरी नहीं है कि आप अपने यहाँ जो बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करते हैं उसको पब्लिक के बीच में, है ना, पब्लिश करें। तो इसका आंसर हो जाएगा not at all. ठीक है, अब नेक्स्ट में आइए, नेक्स्ट में है, देखिए, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर हो गया तुम्हारा, अ, एक मिनट, बारह तेरह लिखिए, तेरह, थर्टीन लिखिए, थर्टीन, थर्टीन लिखिए। और इसको छोटा छोटा बीस क्वेश्चन का एक लेक्चर बनाएँगे, फिर बीस क्वेश्चन का एक लेक्चर लिखाएँगे। ठीक है, इसको याद रखना, इस टाइप का भी देखते हैं, कोशिश कर रहे हैं। देखिए, in what ratio, in what ratio does the profit, profit of the sole proprietorship, of the sole proprietorship business gets shared, ये क्वेश्चन मार्क है। होता है क्योंकि मैंने पहले भी कह दिया कि व्यापार का मालिक एक आदमी होता है, है ना, उसी से रिलेटेड है। और Sole Proprietorship बिजनेस में जो प्रॉफिट होता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है, पूरा प्रॉफिट का मालिक वही होता है, है ना। अब इसको ये क्वेश्चन है, in what ratio does the profit of the Sole Proprietorship business get started. तो, uh, in what ratio does the profit of the Sole Proprietorship business get shared, get shared. आप सुनना क्वेश्चन, ऑप्शन सुनोगे, इस क्वेश्चन का ऑप्शन है, ये क्वेश्चन नंबर आपका है, हम्म, क्वेश्चन नंबर आपका ये तेरह है, थर्टीन है ना, ठीक है, ये थर्टीन क्वेश्चन है, थर्टीन नंबर है, यहाँ टू लिखा गया है रॉन्गली, यहाँ पे इसको मैं करेक्शन कर दे रहा हूँ, ये है आपका थर्टीन है, ठीक है, थर्टीन क्वेश्चन है। हम्म, चलिए चलिए इसका ऑप्शन है, इसका ऑप्शन है ए ऑप्शन में लिखो, ए ऑप्शन में equally among the partners, B option में लिखो equally among the employees, C option में लिखो no need to share at all, और डी ऑप्शन में there will be no profit. पहला ऑप्शन में क्या लिखा था, equally among the partners, B option में क्या लिखा, इक्वली अमोंग द एम्प्लॉइज, और सी ऑप्शन में no need to share at all, और डी ऑप्शन में there will be no profit. इसका आंसर होगा, इसका क्या आंसर होगा, no need, no need to share at all, at all, है ना, ये इसका आंसर होगा। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर में आइए, फोर्टीन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आइए, ठीक है। हम्म, क्वेश्चन है ऐसा आपसे पूछ सकता है, फॉर स्मॉल, ऐसा है, for a small scale business which, है ना, type of, of business, business, hmm, idea will be perfect, will be perfect, ठीक है।
For small scale business which type of business idea will be perfect. अब इसमें चार ठो ऑप्शन है। ये ऑप्शन में है कि ये ऑप्शन में है, है ना, ये ऑप्शन में लिखिए आप लोग the sole proprietorship business, the sole proprietorship business. B option में लिखो the joint stock business, the joint stock business. C option में लिखो the limited private business. D option में लिखो the company business, the company business. इसमें इसका जो सही आंसर होगा दी Sole Proprietorship बिजनेस। इसमें क्या आंसर होगा? इसका जो सही आंसर होगा the sole proprietorship business. Okay, चलो नेक्स्ट पंद्रह नंबर लिखो क्वेश्चन, ठीक है, देखो which, which of the following, which of the following is just the opposite, opposite of the features of a sole proprietorship. Hmm. Question डाल दो, which of the following is just the opposite of the features of a sole proprietorship. अब चार ऑप्शन सुनो, है ना, इसमें क्वेश्चन में क्या पूछा आपको, चार ऑप्शन है। ए ऑप्शन में लिखो the secrecy, the secrecy, secrecy की spelling S E C R E C Y, secrecy. B option में लिखो the limited liability, the limited liability, है ना, बी और सी में लिखो दी अनडिवाइडेड रिस्क, और डी ऑप्शन में लिखो दी इंडिविजुअल लायबिलिटी। आपसे क्वेश्चन क्या पूछा, which of the following is just the opposite of the features of a sole proprietorship. Opposite है, है ना, तो इसका आंसर होगा दी लिमिटेड लायबिलिटी, है ना। क्या क्या ऑप्शन पढ़ा था, ऑप्शन सुनो, लिखो दोबारा, ऑप्शन तुम पूछ रहे हो कि वो ऑप्शन दोबारा लिखने बोल, बोलने बोल रहे हो, ठीक है, लिखो A option the secrecy, B में दी लिमिटेड लायबिलिटी, सी में दी अनडिवाइडेड रिस्क और डी में दी इंडिविजुअल ऑनरशिप। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताते हैं तुमको, है ना, दी इंडिविजुअल, इंडिविजुअल ऑनरशिप। देखिए दी, इसका आंसर होगा इंडिविजुअल ऑनरशिप। देखिए स्टूडेंट, इसमें मैं आपको कुछ बताया हूं, है ना, तो उसको इसका भी ये पंद्रह क्वेश्चन का छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ, फिर पंद्रह क्वेश्चन का बनाऊंगा, फिर पंद्रह, इसका मैक्सिमम ऑब्जेक्टिव मैं आपको दूंगा। ये Lecture -1 हो गया है ना, इसमें मैं आपको वीडियो दिया हूं, है ना। चलिए, तो पंद्रह क्वेश्चन का छोटा सा वीडियो स्टूडेंट्स आप लोग तैयार कीजिए। और सुनिए, इसमें ट्रू फॉल्स मैं थोड़ा सा बताना चाहता हूँ, इसको आप लिख लीजिए ट्रू फॉल्स, ठीक है, ट्रू और फॉल्स इस वीडियो में जरूर से लिखिए, और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स लिखिए। पहला क्वेश्चन है ट्रू फॉल्स में कि लाइफ ऑफ, पहला क्वेश्चन सुनोगे, life of a sole proprietorship concern is uncertain, तो ये ट्रू है, ये है ट्रू। दूसरा नंबर है कि sole proprietorship is best in the world, ये फॉल्स है, वर्ल्ड में बेस्ट नहीं है। थ्री नंबर आइए, the liability of a sole trader is limited, ये है फॉल्स। लाइबिलिटी जो सोल ट्रेडर का जो लाइबिलिटी होता है अनलिमिटेड होता है। चौथा नंबर में, फोर नंबर में, sole proprietorship is the best for cottage industries, ये ट्रू है। कॉटेज इंडस्ट्रीज के लिए सब छोटा व्यापार है, कॉटेज इंडस्ट्रीज माने कुटीर उद्योग है ना, कुटीर उद्योग ऐसा उद्योग होता है जहां छोटा छोटा वस्तु का निर्माण होता है, उसके लिए सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस सही है। नेक्स्ट है sole proprietorship is the oldest form of business organisation, yes true, ये भी ट्रू है। नेक्स्ट सिक्स नंबर देखिए कि there is absence of secrecy in sole proprietorship, there is absence of secrecy in sole proprietorship, ये फॉल्स हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, है ना। सोल प्रोप्राइटरशिप बिजनेस एक व्यक्ति के द्वारा स्टार्ट किया जाता है, व्यापार का जितना भी फुल सेक्रेसी होता है, है ना, हंड्रेड परसेंट फुल सेक्रेसी होता है। तो एब्सेंस, तो ये क्वेश्चन तो पूछ रहा था there is absence of secrecy, नहीं, गलत है। In sole proprietorship business there is abs-, there is absence of secrecy in sole proprietorship business, ये फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट सेवन नंबर आइए, है ना, देखो to start a, to start a sole proprietorship concern, to start a sole proprietorship concern one needs to obtain licence from government, false.
किसी तरह का लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होती। Sole Proprietorship बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए गवर्नमेंट से किसी तरह का लाइसेंस लेने की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, सुनो नेक्स्ट में, the sole proprietorship is the supreme जज of all matters pertaining to his business. The sole proprietor is the supreme जज to all matters pertaining to his business. True, सब कुछ वही है। Sole Proprietorship एक पर्सन के द्वारा स्टार्ट किया जाता है। जो पर्सन व्यापार को स्टार्ट करता है वही व्यापार का मालिक होता है, क्योंकि उसी के द्वारा ही लगाया जाता है कैपिटल। व्यापार का जो प्रबंधकीय कार्य होता है वही करता है, है ना। तो इसको हम कह सकते हैं कि Sole Proprietorship जो है वो सुप्रीम जज है of all matters pertaining to his business. True ना होगा। नाइन देखो, establishment and dissolution of sole proprietorship both are by law. Establishment and dissolution of sole proprietorship is, uh, both are by law. ये तो गलत हो जाएगा, फॉल्स होगा, क्योंकि Sole Proprietorship को स्टार्ट करने के लिए या उसका डिसोल्यूशन करने के लिए, एंड करने के लिए कोई कानूनी प्रक्रिया की आवश्यकता नहीं होती है। तो क्वेश्चन मैंने क्या पढ़ा था, establishment and dissolution of sole proprietorship both are by law, false. इन नंबर आई है। Sole proprietorship is a relic of the barbaric age. Sole proprietorship is a relic of the barbaric age. इसको मैं लिख दे रहा हूँ क्वेश्चन को, आप कंफ्यूज कर जा रहे हैं, बोल रहे हैं लिखने वास्ते। सोल है ना प्रोप्राइटरशिप, सोल ट्रेड लिख दे रहे हैं, सोल ट्रेड है ना is a, is a relic, R E L I C, relic of the, of the barbaric age. तो ये जो है फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है ना, licence from the government is necessary for starting sole proprietorship, false. Student इस तरह से मैंने आपको ट्रू फॉल्स बताया है ना। आप इस क्वेश्चन में, अ, अभी पंद्रह क्वेश्चन का सिलेक्ट दी, इसके बाद और एक वीडियो इसका बनेगा, उसमें फिर इन दी ब्लैंक्स बताएँगे। तो छोटा छोटा क्वेश्चन का पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का शॉर्ट टाइम का हम बना दे रहे वीडियो। आप इसका Lecture 1 है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ Lecture 1, ठीक है, इसका Lecture 2 देखिएगा, ठीक है, Lecture 1 है, ये Lecture 2 आ जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट फिर पंद्रह क्वेश्चन का लेक्चर आएगा, इस तरह से, है ना, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट्स बढ़िया से पढ़िए और नया साल आपको मुबारक, है ना। किसी तरह का प्रॉब्लम होगा तो व्हाट्सएप नंबर दे दिए, उसमें लिख दीजिएगा, है ना, मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है, है ना, ठीक है। और मेरा बहुत सारा वीडियो अकाउंट्स का आएगा, फिनेंशियल अकाउंटिंग का, जो सेमेस्टर 2 में पढ़ाया जाता है, आप लोग जरूर से सुनिएगा, देखिएगा उस मेरे वीडियो को। Okay, thank you.